दियर इस्ट्यूएंट्स बीटी यूपी बोर्ड ने अपना जो है विसम समिस्टर का सैचले कलेंडर जारी कर दिया है 2023 के लिए पूरा का पूरा टैन टेबल आ गया है कि आप लोग को के जो है आपका किलासिस कफे चलेंगी आपका एडमिट करड कब आएगा एक्जाम कब ह आने वाले सब्सक्राइब को देखते रहें सारी जनकारी मिलने वाली ओफीसवन नोटीस बीटीव पी की बैब साइड पर आपको बताऊं लेकिन क्या है बीटीव पी कैसा बोड पर नोटीस आज बिल्कुल अभी अभी जारी किया गया आए 11 11 अगरस्त के लिए यह नोटी जारी की गई है ठीक है तो 11 अगरस्त को बीटीव पी ने यह नोटीस वेबसाट पर जारी की है बट यह नोटीस मैं बता दूँ आपको चार तारी को बीटीव ने बना ली थी देखी क्या है आप लोगों की सेचले कलेंडर को लेकर है कि डी फार्मा हो सभी के लिए बिसम स जो आपकी नई क्लास से सुरू हो जाएंगी यानि कि फार्स्ट थार्ड और फिप्ट की ठीक है ध्यान से सुन लो बाते हैं अब देखो क्या क्या है पूरा समझते हैं देखिए इसमें पूरा का पूरा आपको सबको समझा जाए जाएंगा कोई भी सित्ता ना बढ़ती ज भी आपकी जो इसमिश्टर का पठन का रहे हैं आप लोगों का 16 अगस्त से स्टार्ट हो जाएंगी फिर देखिए बारशिक भाले भी सुन लें आउनकी वी उनकी सोर्ट से स्टार्ट हो जाएंगी अब जो नय चात्रा आ रहा हैं उनका प्रहरम है पंद्रा पंद्रा आवेदन का जो नामांकन है वो 15 अक्टूबर से लेकर 10 से नवंबर के बीच करा जाएगा परिक्षा फॉर्म यानि कि आपके एक्जामिनेशन फॉर्म परे जाते हैं पंदरा दिसमबर से लेकर 20 दिसमबर के बीच में आपका अजमिन काड़ आजाएगा और सबसे बड़ी बात जो आउलन आपके अंको की फीडिंग होती है वो तीन दिसमबर से लेकर 15 दिसमबर तक आ जाएगी अब रही बात प्रैक्टिकल की तो प्रैक्टिकल एक्जाम जो आपका होने वाला है विसम सेमिस्टर का वह 17 दिसमबर से 26 दिसमबर के बीच करा लिए जाएगा और रही बात में एक्जाम जो आपका होता है फर्स थर्ड फिप्ट का वो देखें यहां पर 27 दिसमबर से आपका स्टार्ड होगा वही आपका जाकर जनवरी से आपका साथ जनवरी 2023 तक जनवरी की सम्थिंग आपका एक्जाम करा दी जाएगा इस क्लेंडर के नुशार देख सकते हो आप लोग 27 दिसमबर 2023 से आपके एक्जाम स्टार्ड होंगे और साथ जनवरी तक आपके एक्जाम करा जाएगे तो फिलाल बीटी उपी ने नोटीस जारी कर दी है सैचले कलेंडर को लेकर डी फार्मा के स्टुडेंट्स हों चाहें आप आप देख सकते हो 16 से आपकी क्लासिस स्टार्ड हो रही है अगस्ट से और आपके एक्जाम 27 दिसमबर को एक्जाम स्टार्ड हो जाएगा और साथ जनवरी तक चलेगा तो बिल्कुल तैयारी कर ल कमेंट भी हमें बताईएगा थैंक्स पूर वाचिंग जैन बंदे मात्रम टेक कियर आल दावेश्ट